शादी के जोड़े में बंधने वाले दूल्हा दुल्हनों को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। द लोकल न्यूज पर शादी सीजन से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, हरियाणा में शादी सीजन से पहले हाईअलर्ट। नमस्कार, आप देख रहे हैं द लोकल न्यूज़, मैं हनीश शर्मा। आज आपको पूरी खबर इस बारे में बताऊं उससे पहले मेरी दर्शकों से अपील है, इस खबर को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते रहें। आपकी जानकारी में जिनकी शादी होने वाली है उनको भी कमेंट्स में मेंशन करके उन्हें बताएं। हरियाणा में शादी सीजन के चलते नए जोड़े के लिए जारी हुआ हाईअलर्ट। शादी में घोड़ा चढ़ने यानी घुड़चढ़ी का स्वाद फीका पड़ सकता है, यानी घोड़ी पर चढ़कर दुल्हन के दरवाजे पर जाने का जोश पड़ सकता है ठंडा। यानी शादी सीजन से पहले दूल्हा दुल्हनों के लिए निराशाजनक खबर सामने आ रही है। हरियाणा में देवउठनी एकादशी से पहले खच्चर में मिली ग्लैंडर्स बीमारी से प्रदेश भर में हड़कंप मच गया है। हिसार के गांव सुल्तानपुर में एक खच्चर ग्लैंडर्स बीमारी से पॉजिटिव मिला है। इसे देखते हुए पशुपालन विभाग ने घोड़े की प्रजातियों से जुड़े सभी पशुओं की आवाजाही पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी है। बीमार होने पर हिसार स्थित राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों ने इस खच्चर के खून के सैंपल लिए थे। इसके साथ ही उसे क्वारंटीन कर दिया गया है। अब ग्लैंडर्स की पुष्टि होने के बाद खच्चर का इलाज होना संभव नहीं है। आपको बता दें, ये बीमारी कैंसर से भी ज्यादा खतरनाक मानी जाती है। इसके संपर्क में रहने वाले इंसानों को भी इससे संक्रमित होने का खतरा रहता है। आने वाले दिनों में शादियों का सीजन है, इस वजह से स्वास्थ्य विभाग ने पूरे प्रदेश में इसका हाईअलर्ट जारी कर दिया है। आपको बता दें कि ग्लैंडर्स की बीमारी इतनी खतरनाक है कि इसमें बीमार पशु को ही मारना पड़ता है। हिसार अश्व अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों के मुताबिक ग्लैंडर्स घोड़ों की प्रजातियों में एक जानलेवा संक्रामक रोग है। इसमें घोड़े की नाक से खून बहना, सांस लेने में तकलीफ, शरीर का सूख जाना, पूरे शरीर पर फोड़े या गांठें आदि लक्षण पाए जाते हैं। ये बीमारी दूसरे पालतू पशु में भी पहुंच सकती है। ये बीमारी बर्खोडेरिया मेलाई नामक बैक्टीरिया से फैलती है। इस बीमारी से पॉजिटिव होने पर घोड़े को वैज्ञानिक तरीके से मारना ही पड़ता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक घोड़ों से मनुष्य में ये बीमारी आसानी से पहुंच जाती है। जो लोग घोड़ों की देखभाल करते हैं या फिर उपचार करते हैं उनको त्वचा, नाक, मुंह और सांस के द्वारा संक्रमण हो सकता है। वहीं पशुपालन एवं डेयरी विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर सुभाष चंद्र जांगड़ा ने बताया कि अश्व जाति के पशुओं की दौड़, मेले, प्रदर्शनी, खेल आदि आयोजन और एकत्रित करने पर भी पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है। उन्होंने बताया कि ग्लैंडर्स घोड़ों की प्रजातियों में एक जानलेवा संक्रामक रोग है। दूसरे पशुओं के साथ इंसान भी इसकी चपेट में आ सकते हैं। इस प्रजाति में घोड़ा ऐसा पशु है जिसमें ग्लैंडर्स रोग जल्दी फैलता है। पूरे प्रदेश से घोड़े की जांच शुरू कर दी है, इसलिए इसको लेकर हाईअलर्ट जारी किया गया है। इस बीमारी के खतरे को देखते हुए भारत सरकार के पशुपालन एवं डेयरी विभाग के डीएएचडी मत्स्य मंत्रालय की तरफ से भी गाइडलाइन जारी की गई है, जिनके मुताबिक ही हिसार जिले के अश्व प्रजाति के पशुओं में ग्लैंडर बीमारी से बचाव नियंत्रण के लिए नियंत्रित क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। इसके साथ ही घोड़े, गधे, खच्चर और अश्व प्रजाति के पशुओं की जिले से अन्य स्थान पर आवाजाही को पूर्ण प्रतिबंधित किया गया है। खास बात यह है कि हिसार के 25 किलोमीटर एरिया में बनाया गया है बफर जोन। हिसार में दो महीने में ग्लैंडर्स का दूसरा पॉजिटिव केस मिला है। 25 किलोमीटर के एरिया में बफर जोन बनाया गया है। इस जोन में आने वाले हर अश्ववंशीय पशु के सैंपल लिए जाएंगे। छह महीने पहले रोहतक में घोड़े में ग्लैंडर्स का केस मिला था। हिसार स्थित राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र के वैज्ञानिक डॉक्टर वीरमणि का कहना है कि लोगों को ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। हालांकि शादियों का सीजन है, इसलिए एहतियात बरतने की जरूरत है। हम घोड़े, घोड़ी और खच्चरों के सैंपल ले रहे हैं। हिसार में दो महीने के अंदर ये दूसरा केस मिला है, यह बड़ी बात है। इससे पहले रोहतक में एक केस मिला था। हम ज्यादा से ज्यादा सैंपलिंग कर रहे हैं। सैंपलिंग के लिए सबसे पहले सीरम सैंपल लिया जाता है, इसमें ब्लड की जांच की जाती है। इसके बाद अगर कोई संदेह होता है तो नाक से सैंपल लेकर जांच की जाती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पूरे हरियाणा में देवउठनी ग्यारस पर विवाह समारोह शुरू हो जाते हैं। शादियों में घोड़ी पर बारात निकालना आम बात है। ऐसे में दूल्हा जिस घोड़ी पर सवार होता है वो ग्लैंडर से ग्रस्त तो नहीं है, इसके लिए एहतियात बरती गई है, क्योंकि ग्लैंडर्स एक जूनोटिक बीमारी है जो पशुओं से इंसानों में भी फैल सकती है। हिसार और रोहतक में मामले बढ़ने के बाद सैंपलिंग बढ़ा दी गई है। हिसार स्थित अश्व अनुसंधान केंद्र न केवल हरियाणा बल्कि पूरे देश में अश्व रोगों पर शोध करता है। ऐसे में अगर देश में कहीं भी ऐसी बीमारी फैलती है तो इसकी जानकारी इस केंद्र तक पहुंचती है और यहाँ के वैज्ञानिक इस पर काम करते हैं। शादियों के सीजन में हिसार में मिले ग्लैंडर्स के मामले घोड़ा बग्गी मालिकों के लिए भी परेशानी का सब बन गया है। अब कमाई के सीजन में उन्हें जांच के दायरे में आना पड़ेगा। हिसार में देवउठनी ग्यारस पर एक हजार से अधिक शादियां हैं। एक बार फिर दर्शकों से अपील है कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और आपकी जानकारी में जिनकी शादी होने वाली है उनको कमेंट्स में मेंशन करके उन्हें जरूर बताएं। शुक्रिया।